आकाश एक है, उसके हिस्से दो हैं। एक हिस्सा अलोक कहलाता है और एक लोक। लोक इसलिए कहलाता है क्योंकि यहाँ आकाश के अतिरिक्त अन्य द्रव्य भी अवलोकित होते हैं। लोक्यन्ते षड द्रव्याणि यत्र स लोकः। जहाँ छहों द्रव्य दृष्टिगोचर होते हैं वो लोक कहलाता है, है आकाश का ही हिस्सा। और आकाश के सिवाय जो बाकी द्रव्य हैं उनकी संख्याओं पर अपन विचार करते हैं। आकाश एक है, एक ऐसा द्रव्य भी है इस लोक में फैला हुआ है जिस पर सामान्यतः ध्यान नहीं जाता, लेकिन तोयम जह मच्छाणम, आचार्य नेमीचंद्र सिद्धांति देव ने बृहद द्रव्य संग्रह ग्रंथ में एक गाथा लिखी है। उसमें वो कह रहे हैं कि जैसे मछली को तैरने के लिए पानी की आवश्यकता है,
चुप रहे।
वैसे ही जीव और पुद्गल ऐसे दो द्रव्य हैं जिनमें गति पाई जाती है। चार द्रव्य गति विहीन है। छह द्रव्यों में से चार द्रव्यों में गति नहीं है, लेकिन जीव और पुद्गल ऐसे दो द्रव्य हैं, इनमें गति होती है। तो जैसे मछली को पानी चाहिए तैरने को, उसी प्रकार जीव और पुद्गल को भी कोई ऐसा माध्यम आवश्यक है कि गति कर सके, और उस माध्यम को शास्त्रों में धर्म द्रव्य कहा है। ये जो अपन धर्म कर रहे हैं, ये वाला धर्म नहीं, वो एक द्रव्य का नाम है, धर्म द्रव्य। और इसी प्रकार जैसे किसी मुसाफिर को ग्रीष्मकाल के समय ठहरने के लिए पेड़ की छांव चाहिए पड़ती है, छाया जह पहियाणम, पथिकों के लिए जिस प्रकार छाया रुकने में सहायक होती है, पानी मछली को तैराता नहीं है। मछली तैरना चाहे तो सहायता पहुंचाता है। उसी प्रकार छाया पथिक को रोकती नहीं है। पथिक रुकना चाहे तो छांव में रुक सकता है। इसी प्रकार एक धर्म द्रव्य है जो गति में सहायक है, और इन्हीं गतिमान पदार्थों में जब रुकने वाली अवस्था बनेगी, यानी जीव जब रुकेगा कहीं पर या फिर कोई पुद्गल द्रव्य कहीं रुक जाएगा, तो रुकने में सहायक अधर्म द्रव्य है। आ आकाशादेक द्रव्याणि। आप सावधानी से सुनिएगा, क्योंकि ये बातें एक दूसरे से जुड़ी हुई बातें हैं। जो पिछले दिन बात हुई थी, उससे पहले जो बातें हुई थी, ये सब परस्पर जुड़ी हुई है। आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको समझ में आएगी। घबराइए मत, कुछ शब्द नए हो सकते हैं, लेकिन क्लास में जब पहली बार विद्यार्थी जाता है तो उसके लिए सारे विद्यार्थियों के नाम नए ही तो होते हैं, नहीं होते? और एक महीने बाद और एक साल बाद, दस साल बाद जिगरी दोस्त हो जाते हैं उनमें से कई लोग, और वो नाम भुलाए नहीं भुलाए जाते, भूल नहीं सकते। तो वैसे ये सारे शब्द हैं शास्त्रों के, पहली बार सुनने पर घबराहट होती है, लेकिन अभ्यास हो जाने के बाद वो हृदयंगम हो जाते हैं। तो बात चल रही थी कि छह द्रव्यों में से उन द्रव्यों की राशि या उन द्रव्यों की मात्रा या उन द्रव्यों की संख्या कितनी है। तो तत्वार्थ सूत्र में आचार्य उमा स्वामी कहते हैं, आ आकाशादेक द्रव्याणि, धर्म द्रव्य, अधर्म द्रव्य और आकाश द्रव्य। यहाँ तक के ये जो तीन है द्रव्य, इन तीन की जो संख्या है वो एक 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 है। धर्म द्रव्य भी एक है, पूरे लोक के बराबर फैला हुआ है। अधर्म द्रव्य भी एक है, वो भी सारे जगत में फैला हुआ है। और आकाश द्रव्य भी एक है, लोक में भी है और अलोक में भी है। अपार है आकाश, उसका कोई और छोर नहीं है। धर्म द्रव्य की तो सीमा है, अधर्म द्रव्य की भी सीमा है, लोक की भी सीमा है, लेकिन आकाश असीम है। इसके बाद आता है काल। काल की क्या व्यवस्था है? काल की अवस्था को देखो तो भूतकाल भी असीम है और भविष्यत काल की कोई सीमा नहीं है। तो काल जो है पर्याय की दृष्टि से अनादि अनंत है, लेकिन काल किसकी पर्याय है? घड़ी, घंटा, सप्ताह, पक्ष, माह, अयन, संवत्सर, युग, फिर इसके बाद और बड़े-बड़े गणित आते हैं काल के। ये कोई भी अवस्था किसी न किसी वस्तु की होती है, बिना किसी वस्तु के उसकी अवस्था हो ही नहीं सकती। तो वो कौन सी वस्तु है जिसकी ये सारी अवस्थाएं हैं? घड़ी, घंटा आदि, समय, आवली आदि। तो उसका समाधान दिगंबर आचार्यों ने दिया है कि वो एक काल द्रव्य है, अरूपी है, इंद्रियों का विषय नहीं है, लेकिन है, क्योंकि यदि वो न होता तो ये अवस्थाएं किसकी होती? अकारण कोई भी दशा संभव नहीं है, इसलिए वो कालाणु है। इसको श्वेतांबर आमनाय में स्वीकार नहीं किया जाता। श्वेतांबरों में जो तत्वार्थ सूत्र का पाठ है उसके अंदर पांचवें अध्याय में जो सूत्र है काल द्रव्य से संबंधित, वो ये है, कालश्चेत्तेके। एक मान्यता काल को द्रव्य स्वीकार करती है, लेकिन श्वेतांबर मत में बहुलता जो है, अधिकांश आचार्यों का ये मानना है कि बस पंचास्तिकाय होते हैं, षड द्रव्य नहीं, पंचास्तिकाय होते हैं, छह द्रव्यों की मान्यता नहीं। पर दिगंबर मत में ये आचार्य कहते हैं, दिगंबर आचार्य, कि काल द्रव्य को इसलिए मानना पड़ेगा क्योंकि काल को तो सब मान रहे हैं, कौन नहीं मान रहा है? काल को न मानने वालों के हाथ में घड़ी होती है कि नहीं? मोबाइल में तो होती है। घड़ी का मतलब क्या है? टाइम है ना, टाइम पीस बोलते हैं घड़ी को, समय सूचक यंत्र बोलते हैं संस्कृत भाषा में। तो फिर देखो, कुछ चीज़ों को अपन नकार तो देते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर उसको अस्वीकार नहीं कर पाते। जो लोग कहते हैं कि जिस समय जो होना है हो जाएगा, वो भी भोजन के समय से पहले पकाते भी हैं। क्यों पकाते हो भाई? जिस समय भोजन होना होगा हो जाएगा, पकाने की क्या ज़रूरत है? तो वो क्या है कि प्रैक्टिकली अलग स्थिति होती है और थियोरिटिकली अलग स्थिति होती है। सोचना अलग बात है, करना अलग बात है। तो काल जो है, ये समय जो चल रहा है, वो किसी न किसी द्रव्य की अवस्था है। बिना वस्तु के उसकी अवस्था कैसे हो सकती है? तो उस वस्तु का नाम काल द्रव्य है और उसकी संख्या भी बताई है आचार्यों ने। ते कालाणु असंख्य दव्वाणी, असंख्यात है। ये जो जगत है जिसको लोक कहते हैं, इसको भुवन भी कहते हैं। आपने सुना होगा, जे त्रिभुवन में जीव अनंत, सुख चाहें दुख तैं भयवंत। तो इसमें 343 राजू इसका क्षेत्रफल है।
और इसमें आकाश के जो सबसे छोटे खंड हैं उनको कल बतलाया था, क्या कहते हैं? प्रदेश। ये मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश नहीं, नहीं तो आप तुरंत खुश हो जाओ, वो बात नहीं है। प्रदेश यानी काल की गणना करने के लिए, क्षेत्र की गणना करने के लिए उसका जो सबसे छोटा हिस्सा होता है वो प्रदेश है। असंख्यात प्रदेश है इस लोक में। और कालाणु का आकार प्रकार कितना है, कितना बड़ा होता है कालाणु? तो उसका उत्तर दिया आचार्यों ने, एक प्रदेश के बराबर। जितना बड़ा एक प्रदेश है उतना बड़ा एक कालाणु है। तो सारे लोक में एक एक प्रदेश पर एक एक कालाणु है। जैसे गेहूं के बोरे में अपने अपने स्थान पर एक एक गेहूं रहता है, कोई गेहूं दूसरे गेहूं के अंदर प्रवेश नहीं करता। आ रहा है समझ में? बस इसी प्रकार द्रव्य संग्रह में आचार्य महाराज ने रैणाणम राशि में एक रत्नों का डब्बा है, उसके अंदर माणिक्य, पुखराज, मोती, नीलम, हीरा, पन्ना सब भरे हुए हैं, लेकिन एक रत्न दूसरे रत्न के अंदर नहीं जाता, सब अपने अपने स्थान पर रहते हैं। उसी प्रकार इस सारे जगत में जितने प्रदेश हैं उतने प्रदेशों पर एक एक कालाणु रहता है। अनादिकाल से है, अनंत काल तक रहेंगे। कोई कालाणु कभी हिलता नहीं, क्योंकि ये गतिमान द्रव्य नहीं है, गति रहित है, तो कभी हिल नहीं सकते ये, ये वहीं के वहीं रहते हैं। आज सम्मेद शिखर जी वाले स्थान पर जो कालाणु है वो अनादिकाल से वहीं है, अनंत काल तक वहीं रहने वाला है। कालाणु अपना स्थान नहीं बदल सकता। और लोक के एक एक प्रदेश पर एक एक कालाणु है, उन रत्नों के समान जो डिब्बे में अपने अपने स्थानों पर हैं। उन रत्नों को तो आप खिसकाओगे तो आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन कालाणु खिसक नहीं सकते। तो कालाणु असंख्यात है। तो देखिए, एक एक एक, छह द्रव्यों में से तीन द्रव्यों की बात की थी अपन ने, अब चौथे द्रव्य की बात है। कौन से तीन द्रव्य थे? धर्म द्रव्य एक था, अधर्म द्रव्य एक था, आकाश द्रव्य एक, फिर काल द्रव्य असंख्यात, और उसके बाद बारी आती है जीव की। जीव कितने हैं? जे त्रिभुवन में जीव अनंत, अनंत अनंत प्रकार का होता है, असंख्यात असंख्यात प्रकार का होता है, और संख्यात संख्यात प्रकार का होता है।
तो जीव जो है वो अनंत है और जीव राशि अनंत होकर के भी इन असंख्यात प्रदेशों में कैसे समा गई, ये प्रश्न मन में उठता है और ज़रूरी है उठना। क्यों नहीं उठेगा ये प्रश्न कि जीव अनंत है और लोक का जो क्षेत्र है वो असंख्यात प्रदेश है। असंख्यात प्रदेशी लोक में अनंत जीव कैसे समा सकते हैं? क्या उत्तर है इसका? इसका उत्तर ये है कि इस लोक में जो अनंत जीव हैं, वो अनंत वाली जो राशि होती है वो सूक्ष्म जीवों की होती है और केवल वनस्पतियों में वो निगोदिया जीव पाए जाते हैं। अथवा निगोदिया जीवों की अगर अलग श्रेणी भी मानी जाए तो फिर वो उतने बड़े नहीं होते और फिर उतने एक दूसरे से टकराने वाले नहीं होते कि जिससे जगह रुकती हो। इसको सरलता से समझने के लिए ऐसा समझ ले कि अभी अपन जहां पर बैठे हुए हैं यहां पर अनंत निगोदिया जीव भी विराजमान है। वो एक दूसरे से टकराते नहीं हैं, इसलिए एक साथ रह लेते। तो ऐसे अनंत जीव हैं। और फिर सबसे अधिक कौन सा द्रव्य है? पुद्गल द्रव्य। पुद्गल द्रव्य उसको कहते हैं जिसमें स्पर्श, रस, गंध, वर्ण, रूप, रस, गंध, स्पर्श भी कहते हैं उसको। ये गुण पाए जाते हैं। ज़रूरी नहीं कि अपने को दिखे या अपन उसको छू सके, लेकिन ये गुण उनमें होते हैं। तो ये पुद्गल कितने हैं? एक एक जीव के साथ अनंत परमाणु बंधे हुए हैं। शरीर में कितने परमाणु हैं? कर्मों के कितने परमाणु हैं? अनंत। तो इन अनंत परमाणुओं के साथ एक एक जीव इस जगत में बैठा हुआ है। तो आप सोचिए कि जीव अनंत है और उन जीवों के साथ लगे हुए परमाणु और अनंत है, तो फिर वो परमाणु कितने हो गए? जीव जितने होंगे या जीव से अनंत गुणे होंगे? निस्संदेह जीव से अनंत गुणे पुद्गल द्रव्य हैं। और पुद्गल के तेईस प्रकार की वर्गणाएं होती हैं, अलग अलग प्रकार के उसके आकार प्रकार भेद होते हैं। खैर, बात ये चल रही थी कि इस जगत में इन छह द्रव्यों में जीव अनंत है, पुद्गल अनंतानंत है, काल असंख्यात है, आकाश धर्म और अधर्म द्रव्य एक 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 है। अब कल एक दृष्टांत दिया था दल्ली राजारा में लोहे की खदान है, वहाँ लोह पाषाण निकलते हैं। ऐसे ही मलाजखंड में तांबे का काम है, और कहीं स्वर्ण की खदान होती है, कहीं हीरे की खदान भी होती है। पन्ना, मध्य प्रदेश में एक पन्ना नाम का स्थान है, वहाँ पर हीरे की खदानें हैं। और वो जो मिलता है पत्थर हीरे का, तो फिर एकदम साधारण पत्थर जैसा होता है, लेकिन जब उसको तराशते हैं तो ज्यों-ज्यों उसको तराशते जाते हैं त्यों-त्यों उसकी कीमत बढ़ती चली जाती है। और दस-दस मिलियन डॉलर्स के भी हीरे आज मिलते हैं, बेहद महँगे होते हैं। सूरत में हमने हीरों की बहुत सारी फैक्ट्रीज देखी, पूरा हीरों का काम होता है वहाँ पर, और अलग-अलग यंत्रों में उन हीरों को चारों तरफ से बारीकी से देखते हैं। बहुत लंबा चौड़ा काम चलता है हीरों का। कपड़ों का और हीरों का व्यापार सूरत से विशेष चलता है। तो इस जगत में अपन सब पत्थरों के समान पड़े हुए हैं, और कोई मेटलर्जी या फिर साइंटिस्ट या कोई जानकार उस खदान में से पत्थर को पहचान लेता है कि ये अपने काम का पत्थर है, इसको यदि व्यवस्थित ढंग से हम प्रोसेस करेंगे तो ये बड़ा बेशकीमती पत्थर हो जाएगा। तब उसको कोई पत्थर बोलने की हिम्मत भी नहीं करेगा। हीरे को कौन पत्थर बोलता है? पत्थर है, लेकिन पत्थर बोलता कौन है? कोई नहीं। हीरक मणि कहते हैं संस्कृत में, वज्रमणि कहते हैं संस्कृत में उसको। हीरक मणि और वज्रमणि ये दोनों हीरे के नाम हैं संस्कृत भाषा में। अंग्रेजी में तो आप सब जानते ही हैं क्या बोलते हैं, डायमंड। वैसे ही बहुत सारे रत्न हैं इस दुनिया में, इस जगत में भी बहुत सारे ऐसे रत्न पड़े हुए हैं भव्य जीवों के रूप में। कुछ ऐसे हैं अंधपाषाण। अंधपाषाण का अर्थ होता है कि उसमें सोना है, लेकिन किसी भी विधि से वो सोना एक्सट्रैक्ट नहीं हो सकता, बाहर नहीं निकल सकता। इसी प्रकार भव्य जीव और अभव्य जीव दो प्रकार के जीव हैं। उनमें अंधपाषाण के समान अभव्य जीव हैं। उन अभव्य जीवों में केवल ज्ञानादि गुण हैं, लेकिन कभी प्रकट नहीं हो सकते, इसलिए वो अभव्य जीव कहलाते हैं। तो इस तरह कल जो बात निकली थी, कोई अच्छे जानकार व्यक्ति उन खदान में से उसको उठाते हैं पत्थर को और फिर प्रोसेस करके उसमें से शुद्ध धातु या रत्न को प्रकट करते हैं। इसी तरह गुरु महाराज एक बहुत बड़े वैज्ञानिक हैं, वो इस जगत में से किसी भव्य जीव को निकाल कर तराशते हैं, सफाई करते हैं उसकी, अतिचार लगते हैं उसको, धोते हैं प्रायश्चित दे दे करके, और उसके बाद तपश्चरण के द्वारा जब उसका पूर्ण शुद्धिकरण होता है तब वो अशुद्ध जीव शुद्ध सिद्ध बन जाता है। उस प्रक्रिया का नाम है सिद्ध चक्र विधान। बोलो सिद्ध चक्र महामंडल विधान की जय। जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम।